To this. So once again आप सबों का स्वागत है और मैं आपके सामने एक स्क्रीन के माध्यम से आज के इस पूरे प्रेजेंटेशन को रखना चाहता हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरा नाम अजय है, Ajay Kumar Jha, और अगर आप मेरा परिचय डिटेल में जानना चाहें तो मैं आपको ये बता सकता हूं कि मैं भी आप लोगों की तरह एक फैमिली पर्सन हूं, है ना, एक परिवार के साथ रहने वाला। पिताजी मेरे बीएसएनएल में थे, रिटायर्ड लाइफ को लीड कर रहे हैं एंड जिस तरह का जीवन उन्होंने जिया है बहुत कम लोग शायद उस तरह से जी पाते हैं। सत्तर बहत्तर की उम्र में भी वो जितने फिट हैं, मेरे लिए तो वो रोल मॉडल है। माँ अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उसके बावजूद कहीं ना कहीं मेरे दिल में, मेरे आसपास हमेशा वो मौजूद रहती हैं। छोटा भाई है, उसकी पूरी फैमिली है, पत्नी, बच्चे, हाँ, अच्छे प्रोफाइल से है, है ना। उसकी पत्नी भी अभी नॉटरडम में टीचर है पटना में, बच्चे बहुत अच्छा कर रहे हैं एंड मेरा भाई भी अच्छा कर रहा है। पत्नी मेरी शिक्षिका है जो आ, आ, अभी जो बिहार सरकार ने बीपीएससी से निकाला था उसमें वो पास आउट हो करके पहले 2006 से ही वो टीचर है, लेकिन इस बार वो बीपीएससी वाली भी शिक्षिका हो गई हैं, पटना में ही पोस्टेड है। बड़ा बेटा मेरा इंजीनियरिंग कर रहा है भुवनेश्वर से कंप्यूटर साइंस में। छोटा बेटा क्लास सिक्स में है, यहीं पे पटना में डीएवी पब्लिक स्कूल में। तो ये मेरी फैमिली है। अगर आप मेरे हॉबीज और इंटरेस्ट की बात करें तो घूमने फिरने में मुझे बहुत इंटरेस्ट है, बहुत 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 इंजॉय करता हूँ इस चीज को, और साथ में फिल्म मेकिंग, एक्टिंग करना, ये सारे भी मेरे हॉबीज हैं। अगर मेरे वर्क लाइफ की आप बात करिए तो शुरुआती दौर में चूंकि सॉफ्टवेयर फील्ड से हूँ, सॉफ्टवेयर कंप्यूटर मुझे बहुत अट्रैक्ट करता था, तो सॉफ्टवेयर से इंजीनियरिंग करने के बाद मैंने थ्री आई इन्फोटेक के साथ काम किया और फिर कई सारे बैंक्स के लिए सॉफ्टवेयर मैंने डिजाइन किया था, कई सारे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस के लिए मैंने सॉफ्टवेयर डिजाइन किया था। Three I Infotech ICICI bank को नेटवर्क और सॉफ्टवेयर सपोर्ट प्रोवाइड करती थी, तो बिहार झारखंड के हर एक ब्रांच में मुझे आ, मेरी टीम को उसको लीड करना होता था। वर्तमान समय में एक इंडिपेंडेंट बिजनेस ऑनर के रूप में काम करता हूं, चूंकि कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में यह बैठ गया था आते आते वक्त तो आते आते कि जब तक दूसरों के लिए काम करता रहूंगा तो अपने मनपसंद का ग्रोथ नहीं हो पाएगा, तो अभी के समय में इंडिपेंडेंट बिजनेस ऑनर हूं। कोविड के पश्चात मैंने खुद को एक हेल्थ कोच के रूप में ट्रांसफर किया, ट्रांसफॉर्म किया, और साथ में मैंने न्यूट्रिशनल एडवाइजर का भी कोर्स किया और फिर अभी आज के दिन मैं एक सर्टिफाइड न्यूट्रिशनल एडवाइजर भी हूं। तो ये मेरा एक परिचय है संक्षिप्त सा। फ्रेंड्स, मैं आपके सामने स्क्रीन पे कुछ तस्वीरों को दिखाना चाहता हूं और मैं जानता हूं कि आप इनमें से अधिकतर को पहचानते भी होंगे, है ना। ऊपर से मैं आपका परिचय कराता जाता हूं। ये स्टीव जॉब्स है। स्टीव जॉब्स का नाम आपने सुना होगा। इन्होंने कई सारी इन्फोटेक कंपनीज का निर्माण किया था और एप्पल जो है उसमें से एक है, है ना। एप्पल का नाम आप सभी लोगों ने सुना होगा। आ, नीचे में आप सिद्धार्थ शुक्ला को देख रहे हैं, बिग बॉस के विनर थे और एक्टर रहे हैं बॉलीवुड में। इरफान खान को तो कौन नहीं जानता है ना, द लेजेंडरी एक्टर. यहाँ के के हैं जो सिंगर थे, गायक थे, और इनके कई गाने हम लोग कितनी दफा चार्ट बस्टर्स में सुन चुके हैं। और सबसे नीचे जो मौजूद है वो है आप सब जानते हैं, राकेश झुनझुनवाला का नाम आपने सुना होगा, द शेयर के जो किंग कहे जाते हैं, और जिस किसी भी शेयर में इन्होंने निवेश किया वह इनको प्रॉफिट देकर के ही गया था। आपको आश्चर्य लग रहा होगा कि ये हेल्थ के सेशन में ये एक किनकी तस्वीरें दिखा रहे हैं अजय जी, और ये क्या बातें करना चाह रहे हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाना ये चाहता हूं कि स्टीव जॉब्स के नाम के नीचे आप देख रहे हैं 24 फरवरी 1955 से 5 अक्टूबर 2011, यानी 56 साल की उम्र में इनका निधन हो गया। कैंसर बीमारी हुई थी इनकी, है ना, इंडोक्रेटिक समथिंग कैंसर था, वो बहुत ही रेयर डिजीज होता है और उसके कारण इनकी मृत्यु हो गई थी। और सिद्धार्थ शुक्ला के नीचे आप देख रहे हैं 12 दिसंबर 1980 से 2 सितंबर 2021, यानी ये तीन महीने के बाद 41 साल पूरे करते हैं, मात्र 40 साल 9 महीने की उम्र में इन्होंने इस दुनिया को छोड़ दिया। केके के नीचे आप देख रहे हैं 23 अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ से 31 मई 2022, यानी चौवन साल की उम्र में यह बंदा भी इस धरती पर नहीं रहा। राकेश झुनझुनवाला, जिन्होंने यह कहा था एक बार कि मैंने जिस किसी भी शेयर में हाथ डाला वहां से प्रॉफिट तो कमा लिया मैंने, लेकिन काश कि मैंने स्वास्थ्य को भी एक निवेश समझा होता और मैं अपने स्वास्थ्य में भी निवेश किया होता तो आज मैं इस दर्दनाक स्थिति में नहीं होता। और उसके कुछ दिनों के बाद वो चल भी बसे। आप देख रहे हैं 5 जुलाई 1960 से 14 अगस्त 2022, बासठ साल की उम्र में। और इरफान खान, हम सबों के पसंदीदा अभिनेता जिनकी आंखें बोला करती थी, उन्नीस सौ सड़सठ से 2020, यानी 33 और 20, तिरपन साल की उम्र में यह भी इस धरती पर नहीं रहे। मैं क्या कहना चाहता हूं ना दोस्त, कि दुनिया में नंबर वन प्रायोरिटी हमेशा हम लोगों को हेल्थ को देना चाहिए, स्वास्थ्य को देना चाहिए। ये सारे जो आपके स्क्रीन पे मौजूद हैं, कोई भी 100 करोड़ से कम का आदमी नहीं था, कोई भी ऐसा नहीं था जो कि हेल्थ सर्विसेज को खरीद नहीं सकता था। और एक बार जब इनकी स्थिति खराब हुई तो करोड़ों रुपए खर्च करने के बाद भी इनको बचाया नहीं जा सका, है ना। कोविड में हम सबों ने देखा है, आप, आप अभी तो स्क्रीन पे जो देख रहे हैं वो देख ही रहे हैं, लेकिन कोविड में हम सबों ने देखा है हमारे आसपास कितनी बुरी स्थिति हुई थी, है ना, कितनी बुरी स्थिति, और विशेषकर उन लोगों की जिनका इम्यून सिस्टम कमजोर था, जिनका प्रतिरोधक क्षमता कमजोर था या जिनको पहले से कोई बीमारी थी, है ना, उनको बचाना और भी मुश्किल हो गया था। सरकारी आंकड़े कुछ भी कह रहे हो, लेकिन हकीकत हमको और आपको सबको पता है। और ये सिर्फ स्क्रीन की बात नहीं है, अगर आप रियल लाइफ में भी देखें तो मेरे आसपास तो कई सारे ऐसे उदाहरण हैं, और मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि आपके आसपास भी वैसे उदाहरण जरूर होंगे जिनके बारे में आप चाहें तो सबको बता सकते हैं, है ना। मुझे याद है अभी मुश्किल से दो महीना पहले मेरा एक फ्रेंड जो है अपनी पत्नी के साथ निकला कि जाता हूं दस बारह दिन घूम करके आऊंगा, है ना। सरकार से छुट्टी लिया उसने, सरकारी पदाधिकारी है और अभी बेतिया में पोस्टेड है, छुट्टी लेकर के पत्नी के साथ निकला, चेन्नई उतरा, वहां से वो रामेश्वरम और फिर मदुरई और इन सब चीजों का उसने योजना बना रखा था, महाबलीपुरम एंड लाइक दैट.
जिस दिन चेन्नई उतरा उसी दिन शाम को मेरीना बीच पे गया। समुद्र किनारे दोनों पति पत्नी बगल में हाथ पकड़े हुए समुद्र किनारे खड़े थे। लहरें आ रही थी, जा रही थी, उनको बहुत अच्छा लग रहा था। एकाएक एक लहर आती है और पत्नी के पैर के नीचे से थोड़े से बालू खींच लेती है और जैसे ही बालू खींचती है उसकी पत्नी का पैर चटक जाता है, हड्डी टूट जाता है और फिर वो पूरा दस बारह दिन का जो ट्रिप था उसका वहीं समाप्त हो जाता है। क्योंकि आने जाने का उसने हवाई जहाज का टिकट बना रखा था तो वो लौट भी नहीं सकता था बेचारा। होटल में ही रहा पूरे के पूरे आठ नौ दिन और फिर दसवें दिन जब फ्लाइट था तो वो उसको पकड़ के वापस आ गया। आपको लग रहा होगा कि हड्डी टूट गया इसलिए ये प्लान हुआ, लेकिन एक्चुअली नहीं, उसका हड्डी टूटा हुआ था, बस इंतजार कर रहा था किसी एक झटके का। हाँ, अभी अभी जस्ट दस दिन पहले की बात है, मेरे एक परिचित है, रिलेटिव है, मेरे ससुराल के पक्ष से हैं, एंड पिछले तीन चार वर्षों से वो पटना आते जाते थे और कई तरह की शिकायत का, कई तरह की बीमारियों का वो इलाज कराया करते थे। और पटना के बड़े बड़े हॉस्पिटल्स, मैं आपको नाम बता सकता हूँ, वो उन्होंने मेदांता में भी दिखाया था, उन्होंने पारस में भी दिखाया था, वो पटना के बड़े बड़े नामी डॉक्टर्स जो होते हैं वो सबों से दिखा रहे थे पिछले तीन साढ़े तीन साल से। लास्ट में इस बार पारस ने कहा कि हम लोगों को ये शक हो रहा है कि इनको कैंसर हो सकता है, तो हम बायोप्सी के लिए भेजेंगे तो ये तो टाटा मेमोरियल जो है वहीं जाएगा, तो एक काम करिए ना, आप वहीं लेकर के चले जाइए। और अभी टाटा मेमोरियल गए, चार दिन पहले रिपोर्ट आया है, स्टेज फाइव का कैंसर है, ब्रेन, थ्रोट, चेस्ट, सारे जगह वो कैंसरस सेल्स जो है वो एक्सपैंड हो चुके हैं, फैल चुके हैं। और मैं मैं इस सभी बातों को कहता हूं तो बहुत ही मैंने ये हो जाता हूं, दुखी हो जाता हूं, क्योंकि आप भी जानते होंगे, आपसे अभी मैं अनम्यूट करके पूछ दूंगा तो आप मुझे बता देंगे कि कितने सारे लोग आज के दिन में आपके जानने वाले हैं जो कई सारे लाइफ स्टाइल डिजीजेज और कई सारी बीमारियों से पीड़ित हैं, कई सारी बीमारियों से पीड़ित है। और कैंसर तो भाई जिस स्पीड से बढ़ रहा है उसका क्या कारण है आगे हम बात भी करेंगे। अभी मेरे मित्र हैं जो आपको आने वाले समय में कल से योगा वगैरह भी कराएंगे, मौजूद हैं, उनके साथ मैं बात कर रहा था कुछ दिन पहले, वो मुझे बता रहे थे कि एक डॉक्टर का इंटरव्यू उन्होंने जी न्यूज या कहीं पर देखा था, सुना था। डॉक्टर ने कहा क्यों नहीं कैंसर होगा, सुबह जब हम लोग ब्रश और टूथपेस्ट करते हैं तो उस टूथपेस्ट के इंग्रेडिएंट को पढ़िए ना, उस टूथपेस्ट के इंग्रेडिएंट में ही ट्रिक्लोसान नाम का एक तत्व है और ट्रिक्लोसान के बारे में सारे लोग जानते हैं कि वो कैंसरस होता है, वो कैंसर को पैदा करता है। और मुझे सच में ऐसा लग रहा था, है ना, कि ये ऐसी चीजें हैं जो हम सबों को जाननी चाहिए और इसीलिए मैंने जून महीने से इस हेल्थ बैच की बैचेज की शुरुआत की है, जिसके कारण काफी सारे लोगों की मदद कर पा रहा हूं। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक पोल करना चाहता हूं, है ना। जैसे हम लोग घर से बाहर निकलते हैं गाड़ी से, फोर व्हीलर से या टू व्हीलर से भी, तो जाते हैं उसका जल्दी से एयर प्रेशर चेक करा लेते हैं, उसको देख लेते हैं कि ब्रेक क्लच वगैरह ठीक से काम कर रहा है कि नहीं, उसका जो मोबिल वगैरह है वो ओके है कि नहीं। और सर्विसिंग तो हर उसके 2000 किलोमीटर पे अगर बाइक है तो, और 10000 किलोमीटर पे अगर फोर व्हीलर है तो कराते हैं। और इससे ये हमको पता चलता है कि ये कितने लंबे समय तक हमारा साथ देगा। लेकिन हम अपने शरीर के बारे में कितना जानते हैं, है ना? तो देखिए आपके सामने एक पोल करता हूं, आपके सामने चार सवाल आएंगे, यस नो में उसका आंसर होगा। आप यस और नो में से जो आपको लगे उसको सेलेक्ट कर सकते हैं और नीचे में फिर सबमिट रिस्पॉन्स पे जरूर क्लिक कर दीजिएगा। तो लीजिए आपके सामने ये मौजूद है पोल, जो 15 सेकंड तक आपके सामने मौजूद रहेगा। इस 15 सेकंड में आपको चारों सवाल के जवाब देने हैं और नीचे में सबमिट रिस्पॉन्स पे क्लिक कर देना है। तो ये रहा पोल आपके सामने। पहला सवाल, क्या आप अपने बीएमआई को जानते हैं, body mass index? Yes no. दूसरा सवाल, क्या आप अपने बॉडी फैट परसेंटेज को जानते हैं? आपके शरीर का बॉडी फैट परसेंट क्या है? Yes no. तीसरा सवाल, क्या आप अपने विसरल फैट परसेंटेज को जानते हैं? आपके शरीर में विसरल फैट कितना है? और चौथा सवाल, क्या आपको आपकी अपनी उम्र तो आपको पता होगी, है ना, लेकिन क्या आपको अपने शरीर की उम्र पता है? है ना? अपनी उम्र हम सबों को पता है, मुझे भी मालूम है कि मेरी उम्र जो है वो 45 इयर्स है, लेकिन मेरे शरीर की उम्र क्या हो गई है ये समझना जरूरी है। ये सवाल है आपके सामने। और ये सारे क्वेश्चंस के आंसर्स बहुत सारे लोगों ने बहुत फ्रिक्वेंटली बहुत जल्दी जल्दी दिए हैं। तो मैं इस पोल को अब एंड करता हूं और आपके सामने इस रिजल्ट को शेयर करता हूं। देखिए आपके सामने ये रिजल्ट्स आ गए हैं। 41% लोगों ने कहा कि मैं अपने बीएमआई को जानता हूं, 59% लोगों ने कहा नहीं, 67% लोगों ने कहा कि बॉडी फैट परसेंटेज को नहीं जानते हैं, है ना। 73% लोगों ने कहा कि विसरल फैट के बारे में हम नहीं जानते हैं, और 64% लोगों ने कहा कि हम अपने बॉडी एज को नहीं जानते हैं। तो आप समझ सकते हैं। स्टॉप शेयरिंग, है ना। तो ये आपने रिजल्ट्स देखे। मैंने आपसे ये क्यों पूछा, क्योंकि आज से लगभग डेढ़ साल पहले जब मैंने अपना बॉडी कंपोजिशन एनालिसिस चेक कराया था तो मैं डर गया था, वर्चुअली डर गया था। देखिए आपके सामने स्क्रीन पे लेकर के आते हैं उसको। ये आपके सामने मौजूद है मेरा बॉडी कंपोजिशन एनालिसिस, और यहीं से मेरी ट्रांसफॉर्मेशन की स्टोरी की शुरुआत हुई थी, है ना। मेरा नाम आप देख रहे हैं, हाइट 174 सेंटीमीटर, वेट जो है वो 77.8 था, जो मेरे आइडियल वेट से 5 किलो ज्यादा था, बहत्तर, सत्तर, बहत्तर होना चाहिए था। बॉडी मास इंडेक्स 27.4 था और ये अगेन ज्यादा था, ये 23 24 इसके आसपास होना चाहिए। Waist size, waist to hip ratio आप देख रहे हैं, बॉडी फैट परसेंट 29.9, ये भी 23-24 के आसपास होना चाहिए था। लीन मसल मास ये 35 के होना चाहिए था, ये कम था 28.5।
One visceral fat visceral fat वैसे फैट को बोलते हैं जो हमारे शरीर के अंदर जो ऑर्गन्स होते हैं, किडनी, हार्ट, लीवर, उसके ऊपर जो फैट का लेयर बनता है उसको विसरल फैट कहते हैं। कम मात्रा में ये चाहिए, यानी नौ के अंदर है तो ये चाहिए, क्योंकि ये कुशनिंग का काम करता है। जब कभी आपको किसी तरह का झटका लगेगा तो उस ऑर्गन को बचाने का काम करेगा। लेकिन अगर ये नौ से ऊपर है तो फिर वो उस ऑर्गन को प्रेस करने लगता है, दबाने लगता है, उस ऑर्गन को पूरी तरह से काम नहीं करने देता, और ये बहुत ही खतरनाक होता है। और इसी का नतीजा था कि आप यहाँ देख रहे हैं मेरा बॉडी एज क्या था, 61। जो 45 साल मेरी उम्र अभी है, उस समय मैं 43 या साढ़े तैतालीस का रहा होऊँगा, और मेरी मेरी बॉडी एज जो है वो इकसठ साल बता रहा था। और यही देख करके हमको एकाएक याद आया कि क्यों इतनी कुम, कम उम्र में सिद्धार्थ शुक्ला को हार्ट अटैक आ गया, क्यों इतनी कुम, कम उम्र में केके जो है वो स्टेज पे गाना गाते गाते गिर पड़ते हैं और फिर वो उनको हॉस्पिटल ले जाते ले जाते उनका डेथ हो जाता है, है ना। क्यों? क्योंकि वो थे कम उम्र के, लेकिन एक्चुअली में उनका शरीर जो है वो बहुत पुराना हो चुका था। और इसलिए मैंने आपसे ये सवाल पूछा था। हम लोग इस बातों को प्रायोरिटी नहीं देते हैं, हम लोग इन चीजों को चेक ही नहीं कराते हैं, जाँच ही नहीं कराते हैं जब तक कि हमारा स्वास्थ्य बहुत गड़बड़ नहीं हो जाए। मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप 25 साल से ऊपर के हैं और 35 से नीचे हैं तो दो साल में एक बार कम से कम अपना फुल बॉडी चेकअप जरूर कराइए। 35 से ऊपर हैं, 50 से नीचे हैं तो साल में एक बार जरूर कराइए, और अगर आप 50 से ऊपर हैं तो छह महीने में एक बार जरूर कराइए। एटलीस्ट यह आपको किसी भी खतरे के आने से पहले ही आपको वार्न कर देगा कि यह समस्या आपके साथ शुरू हो चुकी है या होने वाली है, और आप उसको ध्यान रख पाएँगे, आप अपनी लॉन्गेविटी को बढ़ा पाएँगे। फ्रेंड्स, मैंने सिर्फ 40 दिन तक कुछ चीजों का पालन किया, वही आपके साथ शेयर भी करूँगा, और उसके कारण आप देखिए यहाँ पर मेरा बॉडी एज आपको दिखा रहा है कि ये घट करके वापस से 45 हो गया था। मात्र 40 दिनों में 16 साल में अपने शरीर का एज घटाने में कामयाब रहा था। मेरा जो विसरल फैट का लेवल है वो 9 हो गया था, जो आइडियल है 1 से 9 के बीच में होना चाहिए, और 9 पर आ गया था। अभी तो ये 7 वगैरह है, है ना। अभी मेरा बॉडी एज 36 है, है ना, करंट आंकड़े जो बताते हैं। तो मैं आपके साथ ये शेयर करना चाहता हूँ, और इसको आप इस तस्वीर से भी देख सकते हैं कि ये ट्रांसफॉर्मेशन कैसे काम करता है, है ना। कहाँ एक फूला हुआ गाल, पूरा गला भरा हुआ, है ना, माने अजीब टाइप का। और दूसरी तस्वीर में आप देखिए कि 40 दिनों के बाद कैसे गला भी मेरा छोटा हो गया है, ये जो है पूरे कर्व, ये जो ये जो ठुड्डी है, वो जो डबल चिन, वो खत्म होकर के इस तरीके से ये ट्रांसफॉर्मेशंस आपके साथ भी हो सकते हैं। आप अगर इस सेशन को कंटिन्यू करते हैं तो आप जो 21 दिनों में जिन रिजल्ट्स को एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो आपके सामने स्क्रीन पे मौजूद है। 21 दिनों में आप अपना वजन 2 से 5 किलो तक कम कर सकते हैं। आपका बीएमआई आप कहीं भी चेक करा लीजिए उसको, पटना में है तो अब तो मैं ही मैं आपकी हेल्प कर दूँगा, नहीं भी है तो आप मुझे पूछिएगा, मैं कुछ व्यवस्था कर दूँगा। आपका बीएमआई ये घट जाएगा, आपका विसरल फैट ये आप जाँच करा लीजिए, 21 दिन के बाद कम हो जाएगा। आपका गट, इसका हेल्थ इंप्रूव हो जाएगा। गट हेल्थ इंप्रूव होने का क्या मतलब?
गट में जो बैक्टीरियाज होते हैं वो अच्छे और बुरे दोनों बैक्टीरिया पाए जाते हैं। तो जो अच्छे बैक्टीरिया हैं उसकी संख्या बढ़ जाएगी और बुरे बैक्टीरिया की संख्या कम हो जाएगी। कैसे पता चलता है कि बुरा बैक्टीरिया ज्यादा है, अच्छा बैक्टीरिया कम है? अगर आपको खाने के बाद हमेशा ब्लोटिंग होता है, डकार आता है, गैस टाइप का फील होता है, तो आपके गट में बुरे बैक्टीरिया की संख्या बढ़ी हुई है। आपको उसको सुधारने की जरूरत है, अच्छे बैक्टीरिया को बढ़ाना है। कहां से लाएंगे भाई, तो वो भी हम आपको बताएंगे। 21 दिनों के बाद आप जब रात को सोते हैं तो आपकी स्लीप क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाएगी। और सबसे अच्छी बात, आपका शरीर का उम्र अभी वर्तमान में जो भी होगा, है ना, अभी मेरे एक मित्र हैं, शायद इस सेशन में जुड़े भी हों, आनंद आशीष जी, वो गए थे जांच कराने के लिए, तो उनका मेरी ही उम्र के वो है, है ना, हमसे छह महीने साल भर बड़े होंगे या हम लोग बराबर उम्र के होंगे, और उनका बॉडी एज अभी संतावन निकल करके आया है। और मैंने उनको दिखाया कि देखो मेरा भी इकसठ था, मेरा भी घट गया है, तुम्हारा भी इतना है, तुम्हारा भी घट जाएगा, 57 है, कम करके ले आएंगे हम लोग वापस से। तो फ्रेंड्स, आपका भी बॉडी एज 21 दिनों में हम कह रहे हैं कि आपको घट सकता है, ये रिजल्ट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आदर्श रूप से स्वस्थ रहने के लिए चार चीजें हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं, और ऑप्टिमल हेल्थ के यही चार पिलर है, यही चार खंबे हैं। एक घर अगर एक पिलर पे खड़ा हो तो प्रॉब्लम हो सकता है, दो पिलर पे हो तो थोड़ा स्टेबल होगा, तीन पे हो तो और हो सकता है, चार पिलर हो तो बहुत बढ़िया, उससे ज्यादा पिलर्स हो तब तो मजा ही आ जाए। लेकिन ऑप्टिमल हेल्थ के अगर बात करें, आदर्श रूप से स्वास्थ्य की बात करें, फाउंडेशन ऑफ हेल्थ की बात करें, तो चार पिलर हैं जो आपको बहुत सपोर्ट करते हैं: Exercise, adequate rest, positive mental attitude और बैलेंस डाइट। आइए एक एक करके इसको समझते हैं। एक्सरसाइज, क्यों मैं एक्सरसाइज पे बात करना चाहता हूं? इसलिए क्योंकि आज के दिन में sedentary lifestyle एक ऐसा जीवन शैली जिसमें आप आराम पसंद हो गए हैं, घर से निकलते हैं, गाड़ी पे बैठते हैं, है ना, घर में रहते हैं, पड़े रहते हैं, फिजिकल एक्टिविटी बहुत कम हो गई है, इसको sedentary lifestyle कहते हैं। और आज के दिन sedentary lifestyle को जो है वो disease of twenty first century कहा जाता है, है ना, इक्कीसवीं सदी का बीमारी है ये sedentary lifestyle. Physical inactivity जो है वो पूरी दुनिया में चार में से एक आदमी को अफेक्ट कर रहा है, और ये एक रिस्क फैक्टर है कई तरह के मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स का। यानी आप अगर फिजिकली इनएक्टिव हैं तो आपको कार्डियो कार्डियोवैस्कुलर डिजीज हो सकता है, आपका बीपी बढ़ा हुआ रह सकता है, आपको टाइप टू diabetes भी हो सकता है। एक रिसर्च कराया था पूमा इंडिया ने और विराट कोहली ने मिल करके, और उसके स्क्रीन पे आप रिजल्ट्स देख रहे हैं। ये 22 से 40 साल के बीच के उम्र के लोगों पर किया गया था। 22 से 40 साल के बीच के उम्र के लोगों पर जब यह रिसर्च किया गया तो एक तिहाई लोगों ने कहा कि पिछले एक सालों में उन्होंने किसी भी तरह की कोई भी फिजिकल एक्टिविटी नहीं की है।
सत्तावन परसेंट लोगों ने कहा कि पिछले एक साल में कोई एक गेम भी नहीं खेला है उन्होंने। और आप देखिए जैसे जैसे उम्र बढ़ी है वैसे वैसे ये कम होता गया है। यानी 18 से 32 साल के लोग जहां 70 परसेंट एक्टिव थे या स्पोर्ट्स खेलते थे, 26 से 30 साल के लोग मात्र उनचास परसेंट और 36 से 40 साल के जो लोग हैं वो मात्र 26 परसेंट। तो आप समझ सकते हैं कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है वैसे वैसे हम और इनएक्टिव होते जाते हैं, वैसे वैसे स्पोर्ट्स एडॉप्शन हमारा घटता जाता है। मजे की बात यह है कि अंठावन परसेंट लोगों ने कहा कि लैक ऑफ टाइम जो है वह एक इंपॉर्टेंट कारण है, हमारे पास समय की कमी है और इसीलिए हम फिजिकली इनएक्टिव रहते हैं या कोई गेम नहीं खेल पाते, कोई स्पोर्ट्स नहीं खेल पाते। अंठावन परसेंट लोगों ने ऐसा कहा। लेकिन मजे की बात यह है कि वही वो लोग थे जो चार से पांच घंटे यह भी कह रहे हैं कि हम सोशल मीडिया पे, वॉचिंग टीवी, टेलीविजन देखते हुए, फोन कन्वर्सेशंस पे, मैसेजिंग प्लेटफॉर्म्स पे एक दिन में चार से पांच घंटे बिताते हैं। भाई साहब, उसी चार से पांच घंटे में से आपको लग रहा होगा कि यह आंकड़ा ज्यादा हो रहा है क्या? नहीं, आप चले जाइए फेसबुक पे, फेसबुक खोल लीजिए, फेसबुक पे आप देखिएगा, आपको वो फेसबुक पे आंकड़ा बता देता है कि आप कितने घंटे आपने फेसबुक पे चलाया है पिछले चौबीस घंटों में, या आप उस पर देख सकते हैं, डेली का आप चेक कर सकते हैं। तो आप देखिएगा कि अकेले फेसबुक ही दो तीन घंटा खा जाता है। खोल लेते हैं, रील खोल लेते हैं और फिर ऐसे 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 रील चलता रहता है, इंस्टा रील चलता रहता है, है ना, अलग अलग चीजों पे हम लोग करते रहते हैं। उसी चार पांच घंटे के में से आपको तीस मिनट से पैंतीस मिनट, चालीस मिनट अपने शरीर के लिए निकाल लेना है और वो निकाल लेंगे तो ये सारी चीजें बदल जाएंगी। अगर आप फिजिकली एक्टिव होते हैं तो इसके बहुत सारे फायदे हैं। जनरल वेलबींग तो करता ही है, आपका वजन कम रखता है, आपके मूड को इंप्रूव करता है, एनर्जी लेवल बढ़ा देता है, स्ट्रेस को कम कर देता है, है ना। यह हमारे मसल्स को भी टोन करता है, रात को नींद भी बहुत अच्छी लेकर के आता है। फिजिकल एक्टिविटी जो है हमारे हार्ट, लंग, इनको मजबूत बनाता है, हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है। अगर हमारा कोई बैक पेन है, कोई इसी तरह का इंजरी हुआ है तो उससे रिकवर करने में मदद करता है। heart disease होने का खतरा को कम कर देता है, हमारे ब्लड प्रेशर को कम कर सकता है, हमारे टाइप टू diabetes से भी बचा सकता है और साथ में हमारे उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा कर सकता है। यानी आप भले ही हर साल हैप्पी न्यू ईयर में एक साल पुराने हो जाएं, लेकिन आपका शरीर हो सकता है छह महीना ही पुराना हो, हो सकता है तीन महीना ही पुराना हो, और इसकी बदौलत आपकी लॉन्गेविटी काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। फ्रेंड्स, यह सच्चाई है कि उम्र बढ़ना जो है वह एक नेचुरल प्रोसेस है, है ना। Ageing is a natural process. उम्र तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं होगा कि अगले साल अगर हम छियालीस के हो जाएंगे तो आप सब भी एक एक साल पुराने हो जाएंगे, आपकी जो भी उम्र अभी होगी एक साल बढ़ जाएगी, है ना, सबके साथ ये होगा। लेकिन healthy ageing is a choice. स्वस्थ रूप से हमारा उम्र बढ़े, यह एक चॉइस है, यह एक चॉइस है।
दूसरी चीज है ना, रात को जो नींद आने वाला अभी बात कर रहे थे हम लोग, आप देख रहे हैं आपके सामने स्क्रीन पे लिखा हुआ है, है ना, जो एडिक्वेट रेस्ट की हमने बात की। चार में से तीन भारतीय ऐसे होते हैं जिनको रात को अच्छी नींद नहीं आती है। चार में से तीन, सेवेंटी फाइव परसेंट लोग, है ना। आप यह सवाल खुद से भी पूछ सकते हैं कि मैं जब रात को सोता हूँ तो क्या मेरी नींद अच्छी होती है? आपको लगेगा कि हाँ हम तो बहुत अच्छा सोते हैं, लेकिन हम इसका दूसरा जवाब आपको देते हैं। जब आप सुबह उठिए और सुबह उठने के बाद आप एकदम ताजगी महसूस करिए, आपको लगे कि अरे अब तो मुझे कोई थकान नहीं है, अब तो मैं एकदम फुल फिटेड फुल एनर्जी हूँ, लेवल ऑफ एनर्जी मेरा बहुत हाई है, आज पूरे दिन मैं जम के काम करने वाला हूँ, तब आपकी नींद अच्छी हुई है। अगर उठने के बाद भी आपको लगता है कि एक आध घंटा और सो लेते हैं ना, आधा घंटा और सो लेते हैं ना, तो my dear friend you didn't have the quality good night sleep, है ना, रात में आप अच्छी नींद नहीं ले पाए हैं। अगर आप ठीक से नहीं सो पाते हैं तो उसके बहुत सारे चैलेंजेस हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम है। कभी मौका मिलेगा तो इस सेशन को आपके साथ हम किसी अगले रविवार को या कभी और भी शेयर करेंगे, तो हम आपको इसको डिटेल में बताएँगे। लेकिन ये आपके सेफ्टी के साथ चैलेंज होता है, है ना। छह हजार से ज्यादा कार क्रैशेज हर साल होते हैं ड्राउजीनेस के कारण। सोते सोते एक झपकी आ गई और कार एक्सीडेंट हो गया, छह हजार से ज्यादा कार क्रैशेज, है ना। तो आपके सेफ्टी पे चैलेंज है, आपके हेल्थ पे, आपका क्रोनिक डिसऑर्डर बढ़ जाएगा, इम्यूनिटी कम हो जाएगा, टाइप टू diabetes का खतरा बढ़ जाएगा, वजन पे, वजन में प्रॉब्लम होगा, रात को ज्यादा भूख लगेगी और भूख लगेगी तो आप नमकीन और मीठा चीज खोजिएगा, हेल्दी फूड नहीं खोजिएगा। इसके अलावा ढेर सारी चीजें, कभी मौका मिलेगा तो इस स्लाइड को आपको हम डिटेल में जरूर शेयर करेंगे। और ठीक तरीके से नींद नहीं आने के कारण, हेक्टिक लाइफस्टाइल के कारण चौहत्तर परसेंट भारतीय जो है वो हमेशा तनाव में रहते हैं, अट्ठासी परसेंट भारतीय जो है वो anxiety के शिकार हो गए हैं, है ना। एकाएक काम करते करते इतना ज्यादा नर्वसनेस फील होने लगना, इतना ज्यादा anxiety होने लगना, पसीना चलने लगना, ये सारी चीजें, है ना। एकाएक मन में ये भावना आने लगा कि अब क्या होगा, अब क्या होगा, सब कुछ खत्म तो नहीं हो रहा, है ना, इस तरह की चीजें। तो ये फील होता है लोगों को, और ये एक साइकिल है, सोना माने खराब नींद आना, तनाव लेना, anxiety लेना, और ये साइकिल जो है वो चलता ही रहता है, चलता ही रहता है, चलता ही रहता है। मैं आपको इस साइकिल को तोड़ने में मदद कर सकता हूं अगर आप 21 दिन तक जिस चीजों को हम आपके साथ शेयर करेंगे, जिन चीजों को हमने पहले किया था, जिन चीजों ने मुझे पहले फायदा पहुंचाया, वही चीजें आपके साथ शेयर करूंगा और ये आपको भी फायदा पहुंचाएगी। तीसरा था पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड, और इसके बहुत सारे डेफिनेशन हो सकते हैं कि एक पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड वाला व्यक्ति कैसा होता है और एक निगेटिव मेंटल एटीट्यूड वाला कैसा होता है, लेकिन मैं सीधे सीधे दो चीजें लिख देता हूं और इसी से लोग आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। निगेटिव मेंटल एटीट्यूड वाला जो होता है वो हर एक काम में यही बोलता है हमसे नहीं होगा, या वो दूसरों को भी यही कहता है कि तुमसे नहीं होगा।
है ना? तो अगर आप हर एक सवाल का जवाब आपके पास ये है कि नहीं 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 नहीं, गलती ये नहीं, गलती हमारी और आपकी नहीं है, है ना? बचपन से ही हमारे ब्रेन की प्रोग्रामिंग इस तरह से कर दी गई है। जब कभी भी किसी चीज को हम करते थे तो हमारे परिवार के द्वारा, हमारे अच्छे वेल विशर्स के द्वारा, ऐसा मत करो, ये मत करो, वो मत करो, है ना? एक छोटे से उदाहरण से आपको बताते हैं ना। हाँ, एक चार साल का बच्चा है और उसके हाथ में एक ग्लास शीशे के पानी में उसकी माँ जो है एक ग्लास पानी देती है, और देते के साथ वो उसको डांटना डराना शुरू करती है, ठीक से पकड़ना, नहीं पकड़ोगे तो गिर जाएगा, फूट जाएगा, ए ठीक से रहो, ए, देखो देखो, और उसको वो डराती है। जबकि इसका दूसरा तरीका ये हो सकता था, बेटा ग्लास है, कस के पकड़ो और धीरे धीरे जाकर के बैठ जाओ, पानी पियो। ये एक पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड की निशानी हुई। और एक डराने वाली जो बात है वो निगेटिव मेंटल एटीट्यूड की निशानी हुई। हम और आप किस तरफ हैं, पहले हम भी उसी तरफ थे, है ना, लेकिन फिर हमको पता चला कि यह भी एक प्रकार की बीमारी है। और फिर धीरे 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 मेडिटेशंस, अच्छी किताबें पढ़ने से, अच्छे लोगों के साथ संगत रखने से मैंने अपने आप को आई कांट से आई कैन में ले आया, है ना। हेल्थ सेशन में ही हम कहते हैं लोगों को कि भाई सुबह साढ़े पांच बजे उठ जाइए, साढ़े छह बजे कुछ योगा कर लीजिए। तो बहुत सारे लोगों का ये होता है कि आई कांट, है ना। आपको वहां से आना है आई कैन. और हमारा जो ब्रेन होता है वो उसी चीज को पकड़ता है जो हम उसको कहते हैं। आप कहिएगा कि हम नहीं कर सकते हैं, ब्रेन कहेगा एकदम ठीक बोल रहे हो, तुम नहीं कर सकते हो। आप कहिएगा हम कर सकते हैं, ब्रेन आपका कहेगा कि एकदम ठीक बोल रहे हो, तुम कर सकते हो। वो कभी भी ना आपको नहीं सुनाएगा, आप जो कहिएगा वो उसी को स्वीकार लेगा। तो ये अब आप पर निर्भर करता है कि आप क्या करना चाहते हैं। और अंतिम चीज जो हम आपके साथ शेयर किए थे वो था बैलेंस्ड डाइट। देखिए आपके सामने स्क्रीन पे ये नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन ने एक डाटा निकाला था, है ना। आप जानते हैं भारत में दो संस्थाएं हैं, एक ICMR Indian Council of Medical Research और एक न्यूट्रिशन के लिए नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन। ये दोनों भारतीय लोगों के लिए गाइडलाइंस जारी करती हैं। इस पे पूरा का पूरा सत्तर पेज अस्सी पेज का एक पूरा रिपोर्ट है, हम आपको उसका पीडीएफ लिंक जो है वो शेयर कर देंगे, आप उसको डाउनलोड करके जब भी मौका मिले पढ़ सकते हैं, है ना। और इसका ये कहना है कि भारतीय भोजन में तीस साल पहले जैसी ताकत नहीं रही, और ये हम भी जानते हैं, ये आप भी जानते हैं, है ना। दाल में प्रोटीन कम हो गया, आलू में आयरन बढ़ा है लेकिन विटामिन बी, मैग्नीशियम, जिंक में गिरावट आ गया, बाजरा में कार्बोहाइड्रेट कम हुआ, गेहूं में, मूंग की दाल में आयरन घट गया, टमाटर में विटामिन बी, आयरन और जिंक की मात्रा छियासठ से तिहत्तर परसेंट कम हो गया, सेब में साठ परसेंट आयरन कम हो गया, और कई तरीके के चीजें, है ना। अगर हम बात करें तो भाई हम दूध को एक बहुत ही हेल्दी फूड मानते हैं और उससे हमारे शरीर को कई तरह के फायदों की भी बात करते हैं, लेकिन आप देखिए देश में प्रत्येक तीन में से दो आदमी जो है वो पीते हैं डिटर्जेंट वाला दूध। Now imagine 66% person, है ना। यहां पे आप नीचे देख सकते हैं सत्तर प्रतिशत दूध का सैंपल मानकों पर खरा नहीं उतरा।
हाँ, यहाँ ऊपर में देखिए ये पूरा अड़सठ फीसदी है ना, एग्जैक्ट आंकड़ा है, अड़सठ फीसदी दूध खाद्य उत्पादक नियंत्रण संस्था के मापदंडों पर खरा नहीं उतरा, है ना। डब्ल्यू एच ओ ने चेतावनी दी थी कि दूध नहीं जहर पीता है इंडिया, उत्पादन है मात्र चौदह करोड़ लीटर लेकिन खपत है चौसठ करोड़ लीटर, और ये आज से छह सात साल पहले की बात है। इसी डब्ल्यू एच ओ ने एडवाइजरी जारी किया कि आठ सालों में सतासी प्रतिशत भारतीयों को हो जाएगा कैंसर, सत्तासी परसेंट। और इसीलिए हम आज, हम और आप अपने आसपास कैंसर पेशेंट्स की बढ़ते हुए चीजों को लगातार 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 देख रहे हैं, संख्या को लगातार देख रहे हैं, है ना। तो बैलेंस डाइट का क्या मतलब होता है? बैलेंस डाइट में दो तरह के न्यूट्रिएंट्स होते हैं, है ना। हम जो खाते हैं, हमारे शरीर को गेहूं नहीं चाहिए, हमारे शरीर को चावल नहीं चाहिए, हमारे शरीर को उस गेहूं, उस चावल, उस फल, उस सब्जी से मिलने वाला न्यूट्रिएंट चाहिए और उसी से वो चलता है। दो तरह के न्यूट्रिएंट हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट और माइक्रो न्यूट्रिएंट। इसके अलावा भी एक न्यूट्रिएंट की जो कैटेगरी है उसको बांटा गया है जिसको फाइटो न्यूट्रिएंट कहते हैं। हाल के दस पंद्रह वर्षों में उस पर बहुत सारे शोध हुए हैं और उसके बारे में सिर्फ एक लाइन में आपको उसका हम उदाहरण दे सकते हैं, बता सकते हैं कि फाइटोन्यूट्रिएंट उसको कहते हैं जिसके कारण उस फल को, है ना, हर फल का कलर अलग होता है, आप देखते हैं किसी फल का कलर लाल होता है तो किसी का उजला होता है, किसी का ग्रीन होता है। तो उस फल के रंग के कारण उसमें एक विशेष प्रकार का तत्व पाया जाता है जो उस फल को कई तरह की चीजों से बचाता है, है ना। ठंडे मौसम में, सर्दी में सर्दी से बचाता है, बारिश हो रही है उससे बचाता है, कीड़ा आकर के खाता है उससे बचाता है, वो उसको फाइटोन्यूट्रिएंट कहते हैं, है ना। अगर आपने फल को उसी रूप में ग्रैब कर लिया, खा लिया, तो वो फाइटोन्यूट्रिएंट आपके अंदर भी आ जाएगा, है ना, और वो आपको कई तरह के प्रतिरोधक क्षमता को विकसित करेगा और आपको कई तरह की बीमारियों से लड़ने में मदद करेगा। जैसे लाल रंग का जितना फल और सब्जी होता है उसमें एक लाइकोपिन नाम का फाइटोन्यूट्रिएंट होता है और वो हार्ट हेल्थ के लिए बढ़िया होता है, है ना। हार्ट हेल्थ के पेशेंट्स को आप जानते हैं कई तरह की चीजें मना हो जाती हैं, कई तरह के फल भी मना हो जाते हैं, लेकिन उसको सेब खाने को बोला जाता है। क्यों? क्योंकि लाइकोपिन पाया जाता है। व्हाइट कलर के जितने भी फल और सब्जी होते हैं उसमें एलिसिन नाम का फाइटोन्यूट्रिएंट पाया जाता है जो खून को पतला करने का काम करता है, है ना। और इसीलिए आप जानते हैं कि जिसको ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है उसको लहसुन खाने की सलाह दी जाती है। क्यों? उससे उसका खून पतला होगा। एनीवे, तो मैक्रोन्यूट्रिएंट एंड माइक्रोन्यूट्रिएंट। मैक्रोन्यूट्रिएंट में तीन चीजें आती हैं, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड यानी फैट, गुड फैट और बैड फैट दो तरह के होते हैं, तो गुड फैट की हम बात कर रहे हैं। और last but not least protein. Micronutrient में पाए जाते हैं vitamin, minerals and phytochemicals, phytonutrients, ये जो हम आपकी बात कर रहे थे। लेकिन इसके बारे में बात करने से पहले एक बार फिर से मैं आपका ही जाँच कर लेता हूँ कि आपको इसके बारे में कितनी जानकारी है। तो एक बार फिर से आपके सामने पोल लेकर के आ रहा हूँ और इस पोल में आपको बताना है कि प्रोटीन रिक्वायरमेंट से रिलेटेड। तो आप अगर माने उसको एग्जैक्ट बता सकते हैं तो आप उसका आंसर दीजिएगा, नहीं तो फिर आप देख लीजिएगा और नीचे में सबमिट रिस्पॉन्स जरूर करिएगा। तो आपके सामने ये सवाल आपके स्क्रीन पे मौजूद है। हमारे शरीर को प्रतिदिन कितना ग्राम प्रोटीन चाहिए? How much protein your body needs daily? 10 gram, 25 ग्राम, 60 ग्राम या I don't know. इस चार में से आपको जो भी आंसर लगता है उस पर आप जवाब दीजिए एंड सबमिट रिस्पॉन्स करते जाइए। दस सेकंड बचे हैं, नौ सेकंड, आठ सेकंड, सात सेकंड, छह सेकंड, पाँच सेकंड, चार सेकंड, तीन सेकंड, दो सेकंड, एक सेकंड एंड जीरो सेकंड। तो यहाँ पर ये पोल खत्म होता है और आपके सामने अब ये आपके स्क्रीन पे आ गया रिजल्ट। तो 12 परसेंट लोगों ने कहा है 10 परसेंट, दस ग्राम, बारह परसेंट लोगों ने कहा है 25 ग्राम, तिरपन परसेंट लोगों ने कहा है 60 ग्राम, 24 परसेंट लोगों ने कहा है I don't know, है ना। फ्रेंड्स, इसका सही जवाब है, जिस तरीके से आप लोगों ने जवाब दिया है उसका सही जवाब जो है वह होगा I don't know. क्यों? क्योंकि यहाँ किसी का भी प्रोटीन रिक्वायरमेंट जो है वो फिक्स नहीं होता है, है ना, फिक्स नहीं होता है। आपके शरीर के हिसाब से प्रोटीन कम या ज्यादा मात्रा में आपको चाहिए होता है। जैसे मैं अगर अपनी बात करूँ तो मेरा वजन, मेरा हाइट जो है वो 174 सेंटीमीटर है, तो मेरा आइडियल वेट जो है वो 70 से 75 किलो के बीच में होना चाहिए। तो मेरा जो डेली प्रोटीन का रिक्वायरमेंट है वो 70 ग्राम से 75 ग्राम प्रोटीन होगा, है ना। ठीक उसी तरीके से आप अपना हाइट कैलकुलेट कर लीजिए, उसमें से 100 को माइनस कर दीजिए और फिर जो बचेगा उतना ग्राम प्रोटीन की जरूरत आपको डेली है, है ना। वंडरफुल। नितेश, डॉक्टर नितेश कुमार जी ने लिखा है पर केजी वन ग्राम, यानी आपका जो वेट है उसके हिसाब से। हालाँकि मैं आइडियल वेट की बात करता हूं, है ना। हो सकता है कि आपका आइडियल वेट अभी 60 होना चाहिए, लेकिन आपका बढ़ा हुआ है, 20 किलो ज्यादा वजन है तो 80 किलो आपका वजन है, तो 80 ग्राम नहीं, आप 60 ग्राम लेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, है ना। तो इसको कैलकुलेट करने का सिंपल फॉर्मूला है कि आपका आइडियल वेट क्या होगा, आपका जो हाइट है उसमें से 100 को माइनस कर दीजिए, height in centimetre minus hundred, ये आपका हाइट होगा। और फिर उसको आप ग्राम में देख लीजिए तो वो आपको आइडियल रिक्वायरमेंट ऑफ प्रोटीन होगा। आइए एक दूसरा सवाल आपसे पूछता हूं और वो सवाल है विटामिन्स के बारे में। तो आपके सामने ये स्क्रीन पे अगेन मौजूद है कि हम लोगों को प्रतिदिन कितने बार फ्रूट और वेजिटेबल खाने चाहिए, है ना। एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार। और आपका समय शुरू होता है अब। आपको जो सही आंसर लगता है आप उसको सेलेक्ट करें और फिर सबमिट रिस्पॉन्स करें। आपके समय में बचा है तेरह सेकेंड, अब बचा है दस सेकेंड, आठ सेकंड, सात सेकंड, छह सेकंड, पाँच सेकंड, चार, तीन, दो, एक, ज़ीरो। और यहाँ पर ये पोल खत्म होता है। और अब मैं आपके सामने रिज़ल्ट को शेयर करता हूँ। तो आपके सामने स्क्रीन पे रिज़ल्ट है। छह परसेंट लोगों ने कहा है एक बार, उनसठ परसेंट लोगों ने कहा है दो बार, पैंतीस परसेंट लोगों ने कहा है तीन बार, और ये आपके सामने स्क्रीन पे है मौजूद। तो फ्रेंड्स, इसका सही जवाब है कि एक स्वस्थ मनुष्य को दिन भर में पाँच बार अलग अलग रंग के फल और सब्ज़ी खाने चाहिए। और ये मेरा कहना नहीं है, ये डब्ल्यू एच ओ और आई सी एम आर का कहना है, फाइव टाइम्स। और इसीलिए जब मैं आपके सामने स्क्रीन पे इन चीजों को रखता हूँ तो मुझे या और आपको भी कोई दुविधा नहीं होती है इसको जानने में कि दस में से आठ लोग प्रोटीन के लिए डिफिशियंट होते हैं। दस में से नौ लोगों को पता ही नहीं है कि रोज कितनी मात्रा में चाहिए। तो अगर ये पता ही नहीं है तो फिर हम ले रहे हैं, उससे क्या फर्क पड़ने वाला है, है ना? क्योंकि आपको मालूम ही नहीं है कितना मात्रा में चाहिए। और इसीलिए दस में से आठ लोग प्रोटीन डिफिशियंट है, उसके खाने से ये न्यूट्रिशन गायब है। दस में से सात लोगों को फाइबर, जो हमारे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया है, हमारे पेट को साफ रखने का काम करता है, उसकी कमी होती है। दस में से आठ लोग ऐसे हैं जो माइक्रोन्यूट्रिएंट यानी विटामिन और मिनरल की डिफिशियंसी से गुजर रहे हैं। आप सोच करके देखिए, कौन आदमी दिन भर में पाँच बार अलग अलग रंग का फल और सब्जी खाता है? कोई नहीं खाता है, है ना? एक दिन में एक अमरूद भी खा लिए, दो अमरूद भी खा लिए, एगो केला खा लिए, एगो सेब खा लिए, बहुत बड़ी बात है। पाँच बार एज पर रिपोर्ट, आप देखिए इस आंकड़े को, as per report micronutrients intakes of 70% Indian population are less than 50% of the RDA, है ना? सत्तर परसेंट भारतीय रोज पचास परसेंट से भी कम विटामिन और मिनरल ले रहे हैं। क्यों नहीं आने वाले समय में बड़ी बड़ी बीमारियाँ होंगी? क्यों नहीं ऐसा होगा कि एकाएक हम बीमार पड़ेंगे और फिर उससे रिकवर करने में जीवन ही हमारा चला जाएगा? और ये संभव है, है ना? चालीस साल की उम्र में अगर सिद्धार्थ शुक्ला के साथ हो सकता है तो किसी के साथ हो सकता है। चार में से तीन भारतीय जो है वो विटामिन डी की डिफिशियंसी से गुजर रहे हैं। और जो अभी हम हड्डी टूटने वाला उदाहरण आपको बता रहे थे, मैं भाभी का, मैंने मेरे दोस्त की जो वाइफ है उनका, वो इसी कारण से था, है ना? विटामिन डी कम था, हड्डी खोखला हो गया था, थोड़ा सा बालू खिसका, पैर जो है हल्का मुड़ा और हड्डी टूट गया, है ना? दो में से एक भारतीय जो है वो कैल्शियम डिफिशियंट है। महिलाओं के बारे में ये कहता है कि सत्तर से नब्बे परसेंट महिलाएँ विटामिन डी की कमी से जूझ रही हैं, पचास परसेंट महिलाएँ आयरन की कमी से, चालीस पॉइंट छह परसेंट महिलाएँ कैल्शियम की कमी से, सत्रह पॉइंट पांच चार परसेंट महिलाएँ विटामिन ए और तेरह पॉइंट नाइन परसेंट महिलाएँ आयोडीन की कमी से जूझ रही हैं। तो ये सारी चीजें हैं। तो भाई इसको कैसे ऊपर कर सकते हैं हम लोग?
इसको हम लोग ठीक कर सकते हैं एक्सरसाइज के मामले में रोज 25 से 30 मिनट फिजिकल एक्टिव रह करके, है ना। रेस्ट के मामले में, एडिक्वेट रेस्ट के मामले में रात में सोने से पहले 5 से 10 मिनट मेडिटेशन करके और मोबाइल को बाहर हटा करके, है ना, मोबाइल को या तो ऑफ कर दें या तो साइलेंट कर दें, और रात में सोने से पहले गलती से भी 10-15 मिनट पहले तक मोबाइल बिल्कुल नहीं देखिए। एक घंटा हो जाए तो क्या मजा आ जाए, तभी आपको अच्छी नींद आ पाएगी, है ना। तो ये आपको अच्छी नींद के लिए, पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड के लिए क्या करेंगे, अच्छी अच्छी किताबें पढ़ेंगे सकारात्मक सोच की, और अच्छे लोगों के साथ संपर्क रखेंगे, संगत रखेंगे, वैसे लोगों के साथ उठेंगे बैठेंगे जो जीवन में आगे बढ़ने की बात करते हैं, ना कि एक दूसरे का टांग खींचने की बात करते हैं, है ना। और फाइनली बैलेंस डाइट कैसे होगा, खाना से तो वो पूरा नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपको मैंने आंकड़े ऑलरेडी दिखा दिए। वो आंकड़ों का कहना है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन का कि भाई खाने की प्लेट से 30 साल पहली बात ही नहीं रही, वो पौष्टिक अब हमको मिल ही नहीं पाएगा कभी भी। जिस तरह के कीटनाशकों का, जिस तरह की चीजों का प्रयोग होता है आज के समय में खेतों में, और उसके कारण जो उपज आती है, जो फसल आती है, उससे वह पोषण हमको मिल ही नहीं सकता है। तो इसका एकमात्र उपाय है सप्लीमेंटेशन, है ना। और वो सप्लीमेंट आप कहीं से भी ले सकते हैं, मार्केट में बहुत सारे ब्रांड्स अवेलेबल हैं, लेकिन मैं आपको सलाह सिर्फ यही दूंगा कि किसी भी ब्रांड को लेने से पहले प्रोटीन, चाहे आपका विटामिन मिनरल, चाहे आपका गुड फैट ओमेगा, चाहे आपका फाइबर, इसका सप्लीमेंट लेने से पहले उसके लेबल को जरूर पढ़िए, है ना। जब आप बाजार में प्रोटीन लेने जाएंगे तो वहां आप प्रोटीन लेने गए हैं, आप देखिए कि जो प्रोटीन आप खरीद रहे हैं क्या उसके प्रत्येक 100 ग्राम में 80 ग्राम प्रोटीन है, और अगर नहीं है तो मना कर दीजिए कि भाई नहीं लेंगे, है ना। दूसरा ब्रांड खोजिए, तीसरा ब्रांड खोजिए, और तब तक उस खोज को जारी रखिए जब तक 100 ग्राम में 80 ग्राम नहीं मिले। जब आप प्रोटीन लेने जाएं तो आप उसको देखिए कि क्या उसको डब्ल्यू एच ओ ने पीडी कास स्कोर दिया है, क्या उस डब्बे पे, उस लेवल पे ये मेंशन्ड है कि पीडी कास स्कोर उसका क्या है, protein digestibility corrected amino acid score, वह प्रोटीन हमारे पेट में जाकर के कितना एब्जॉर्ब होगा, इसको भी डब्ल्यू एच ओ ने डिफाइन कर रखा है। तो जिसका भी 1.0 होगा वो सबसे ज्यादा डाइजेस्टेबल होगा। तो दो चीजें आपको ध्यान में रखनी है जब आप प्रोटीन लें। पहला कि क्या उसके प्रत्येक 100 ग्राम में 80 ग्राम प्रोटीन है, या ऐसा तो नहीं कि 100 ग्राम में 70 ग्राम कार्बोहाइड्रेट है, अब 20 ग्राम प्रोटीन है और उसको प्रोटीन सप्लीमेंट बना के बेच रहा है, है ना। बचने की कोशिश करिएगा। उसी तरीके से विटामिन मिनरल, क्या वो सिंथेटिक है, क्या वो नेचुरल है, प्राकृतिक चीजों से बना है, फलों सब्जियों से बनाया गया है, या ऐसा तो नहीं कि सिंथेटिक तैयार कर दिया है, है ना। इसको ध्यान देने का काम है, है ना। मैंने, मैं एक बार एक आयरन का देख रहा था डेमोन्स्ट्रेशन, कभी जी न्यूज पे ही कोई चल रहा था, तो उसमें दिखा रहा था लोग कि आयरन की गोली को उसने खोला, आयरन फॉलिक को, और बिखरा दिया, कैप्सूल था, और एक चुंबक लेकर के चलाया उस पर, तो जितने भी ब्लैक पार्टिकल्स थे वो सारे के सारे चिपक गए, है ना। ये जी न्यूज की मैं आपको बात बता रहा हूँ, यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा, आप यूट्यूब पे जाइए, जी न्यूज आयरन डेमोन्स्ट्रेशन करके डालिएगा, वो न्यूज का क्लिपिंग आ जाएगा, है ना। तो वो सारा का सारा उसमें चिपक गया, और वहाँ जो आदमी दिखा रहा था उसने कहा, मैं तो माथा पकड़ के बैठ गया था भाई कि भैया आपके शरीर में खून की कमी होगी तो आप कौन आयरन खाइएगा, पालक वाला खाइएगा, सेब वाला, अमरूद वाला, या आप कांटी घर में ठोका हुआ है कांटी निकाल लीजिएगा, उसको चूर लीजिएगा और उसको खा लीजिएगा, है ना। और इसीलिए दुनिया के किसी भी डॉक्टर का, मैं डॉक्टर्स की कोई बुराई नहीं कर रहा, है ना, वो हमारे प्राण के रक्षक हैं, वो हमें सही सलाह देते हैं, लेकिन शायद उन तक ये बात नहीं पहुंच पाती कि ये चीजें जो हैं वो शरीर के लिए नुकसानदेह है, है ना। और इसीलिए आप दुनिया का कोई प्रिस्क्रिप्शन उठा लीजिए, खासकर गर्भवती महिलाओं को तो आयरन की जरूरत पड़ती ही पड़ती है, तो उनके प्रिस्क्रिप्शन में अगर आयरन और फोलिक लिखा गया होगा तो साथ में एक गैस की दवा जरूर लिखी गई होगी, साथ में एक गैस की दवा जरूर लिखी गई होगी, है ना। फ्रेंड्स, एक और इंपॉर्टेंट चीज है जो हम बैलेंस डाइट में बात करते हैं खाने के साथ साथ, और वो है पानी लेना। जितना ज्यादा मात्रा में पानी हम लोग ले सकते हैं, हाइड्रेशन कर सकते हैं। अगेन, हमारे शरीर में हम लोग सबको ही जानते हैं 60 से 70% तो पानी ही मौजूद है, 20 से 22% प्रोटीन है, और बाकी में सब कुछ आ जाता है। तो ये जो 60 से 70% पानी है, इसकी कमी जब जब होगी तब तब आपका शरीर आपको सिग्नल देगा, और उस सिग्नल को अगर आपने पूरा नहीं किया तो वो कई तरह की समस्याओं को जन्म देगा, है ना। कम पानी पीने वालों को बहुत समस्याएं होती हैं। हाइड्रेशन से क्या फायदा होता है, तो ये आपके हार्ट हेल्थ को अच्छा रखता है, आपके जॉइंट को लिब्रिकेट करता है, फ्लूइड के बैलेंस को बनाए रखता है, टॉक्सिन्स जो आपके शरीर में उसको फ्लश आउट करेगा पसीने के माध्यम से, यूरिन के माध्यम से, आपकी रात की नींद को अच्छा कर देगा, आपके मसल्स को फ्यूल देगा, आपको फैटिक नहीं होने देगा, थकान नहीं होने देगा, आपके गट हेल्थ को अच्छा रखेगा, कैलोरी को कंट्रोल करेगा, और कई तरह के स्वास्थ्य फायदे हैं इससे। मैं एक दिन इसी पे एक सेशन करूंगा कि आर यू ड्रंक इनफ, क्या आपने अच्छे मात्रा में इतना पानी पिया है कि आपका शरीर आपके लिए काम कर सके, है ना। तो इस पर भी एक सेशन हम लोग करेंगे किसी दिन। फ्रेंड्स, जितने तरह के हेल्थ रिस्क मैंने आपके सामने दिखाया है, मैं उसके लिए आपके सामने एक सॉल्यूशन लेकर के आया हूं, एंड आई होप कि ये सॉल्यूशन आपको जरूर सूट करेगा, क्योंकि इसने मुझे फायदा पहुंचाया है। पिछले 3 महीनों में मैंने कई लोगों की मदद की है और उनको भी ये फायदा पहुंचाया है, है ना। आप हमारे फेसबुक ग्रुप पेज स्वस्थ रहे मस्त रहे पे जाएंगे तो आप वहां देखेंगे जिन जिन लोगों को फायदा पहुंचा है उनका वीडियो एक बना करके वहां डाला गया है, वो अपने एक्सपीरियंस को आपसे शेयर कर रहे हैं। तो ये फायदा पहुंचता है लोगों को। रोज 30 मिनट, कम से कम 30 मिनट आप अपने शरीर के हेल्थ के लिए दीजिए, है ना, आप अपने शरीर के स्वास्थ्य के लिए दीजिए कम से कम 30 मिनट। इस 24 घंटे में आप सबको समय देते हैं, बच्चों को, पत्नी को, नौकरी को, है ना, खेलने कूदने माने बाहर जाके खाना खाने को, आउटिंग को, घूमने फिरने को, सबको समय देते हैं, लेकिन क्या आप अपने शरीर को समय देते हैं? ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसका जवाब आपको इसलिए भी ढूंढना चाहिए क्योंकि जब हम कभी किसी से पूछते हैं ना, अभी अरविंद जी मुझे दिख रहे हैं चलते हुए, तो अरविंद जी से अगर मैं पूछूँ कि अरविंद जी आप कहाँ रहते हैं, तो अरविंद जी का जवाब होगा कि मैं अनीसाबाद में रहता हूँ, है ना, अनीसाबाद में उनका घर है। देखिए वो हाँ में सर हिला रहे हैं। और उसी तरीके से बाकी लोगों से भी पूछूँगा तो वो भी कुछ इसी तरह का जवाब देंगे, है ना। लेकिन सच्चाई तो ये है दोस्त कि हम सभी अपने शरीर में रहते हैं। हमारा पहला घर हमारा शरीर है, है ना। आप जिस किसी भी घर में रह रहे हो, आप उस घर को रोज साफ करते हैं, रोज उसमें झाड़ू पोछा कराते हैं, रोज उसमें मतलब किसी लिक्विड से ऐसी सफाई करते हैं कि वो चमकता रहे। आप अपने फर्नीचर को रोज झाड़ते हैं, रोज साफ करते हैं ताकि कोई घर में घुसे तो उसको गंदगी नहीं दिखाई दे, है ना। और हम अपने शरीर के अंदर सफाई करने के लिए कुछ नहीं कर पाते हैं, हम अपने शरीर से टॉक्सिक चीजों को बाहर निकालने के लिए कुछ नहीं कर पाते हैं। तो ये आधा घंटा रोज आपको देना है। और अच्छी बात यह है कि इसमें भी हम और हमारी टीम आपकी मदद करने वाली है, है ना। चंदन चक्रवर्ती जी हैं जो आपके सामने आएँगे कल से और वो आधे घंटे का योगा कराएँगे। एक और लेडी लीडर है रितु झा है, है ना, वो भी आएँगी बीच बीच में और वो भी कराएँगी। वो स्पेशलाइज्ड योगा की प्रोफेसर ही है, है ना। बांका इंजीनियरिंग कॉलेज में आ, उनका पोस्टिंग है और वो बांका के इंजीनियरिंग कॉलेज के बच्चों को योगा का ये पूरा कराती हैं और साथ में अपना ऑनलाइन क्लास भी चलाती हैं। वो मतलब उनका कंप्लीट प्रोफेशन ही योगा का है। अभी हम आपको उनकी तस्वीर दिखाएँगे भी। तो ये आपको फायदा होना चाहिए। दूसरा, जितनी जल्दी हो अपना बॉडी कंपोजिशन एनालिसिस को जाँच करा लीजिए, जितनी जल्दी हो पीसीए कर लीजिए। आपको यह पता होना चाहिए कि आपके शरीर में फैट कितना है, मसल कितना है, आपके शरीर का विसरल फैट कितना है, आपका बीएमआई कितना है, आपका बॉडी एज कितना है, है ना। एक्चुअल उम्र आपको पता है कि कितने साल पहले मेरा जन्म हुआ, लेकिन आपके शरीर कितना पुराना हो गया इसको पता करना। तीसरा पॉइंट, अनहेल्दी ईटेबल, है ना। मैं आप लोगों को क्या बताऊँ, मैं तो जानता हूँ कि इस दुनिया में शायद ही कोई ऐसा शख्स हो जिसको यह नहीं पता है कि क्या खाना और क्या पीना उसके शरीर के लिए हानिकारक है। हर एक व्यक्ति को यह पता है कि उसके शरीर के लिए क्या फायदेमंद है और उसके शरीर के लिए क्या नुकसानदेह है, लेकिन टेस्ट स्वाद के चक्कर में हम लोग जो है वो अपने हेल्थ को बर्बाद कर लेते हैं। तो मैं आपसे ये अनुरोध करना चाहूंगा कि अनहेल्दी ईटेबल्स जो भी हैं उसको छोड़ दीजिए, हैबिट्स जो है उसको धीरे धीरे छोड़ दीजिए, अवॉइड करिए। सप्लीमेंटेशन, आपके शरीर के हिसाब से जो सप्लीमेंट आपको रिक्वायर्ड है वह जरूर लीजिए।
आप बाजार से जाके ले सकते हैं। आपको अगर नहीं समझ में ये आ रहा होगा कि कौन सा लेना चाहिए लेवल पढ़ने के बाद भी, तो आप, मेरा नंबर है ही, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं। I will guide you, definitely I will guide you. And तीसरा, आपका नंबर वन प्रायोरिटी जो है, लास्ट आपका नंबर वन प्रायोरिटी जो है वह आप होने चाहिए, आपका परिवार होना चाहिए, है ना। फ्रेंड्स, बाकी सारी चीजें खो जाएँगी तो शायद आप वापस उसको किसी तरह से ला सकते हैं, लेकिन इस उम्र में 40 साल, 50 साल, 30 साल की उम्र में आप अगर अपने परिवार से किसी कारणवश नहीं रहे, है ना, मैं तो हमेशा लोगों को यह सलाह देता हूं कि रात में एक बार एक्सपेरिमेंट करके देखिए, है ना। सारी फैमिली, सारे बच्चे सब सोए हुए हैं और आप 11 बजे रात को उन सबों के बीच में बैठ जाइए, उनके मुस्कुराते हुए चेहरे को, निश्चिंत भाव को देखिए और फिर इस बात को विजुलाइज कीजिए कि कल अगर किसी कारणवश मैं नहीं रहा, है ना, भगवान नहीं करे ऐसा किसी के साथ हो, लेकिन कम उम्र में अगर हम नहीं रहे, है ना, एक उम्र आएगी हम लोग सब कोई जाएंगे, है ना, या बीच में एक्सीडेंट हो गया, कुछ हो गया तो अलग बात है, लेकिन अनहेल्दी लाइफ स्टाइल के कारण, हेल्थ को प्रायोरिटी नहीं देने के कारण अगर नहीं रहे तो इस परिवार का क्या होगा, है ना। ये जरूर सोचिएगा, ये जरूर सोचिएगा। 21 दिन तक आप रहेंगे तो आपके साथ ये हालांकि सालों भर प्रक्रिया चलेगी, आपको जब तक मर्जी है तब तक आप रह सकते हैं, लेकिन मैं आपको कभी भी मना नहीं करूंगा, लेकिन 21 दिन कम से कम आप लगातार करिए। 21 दिन हम इसलिए कहते हैं, एक किताब हमने पढ़ी थी बहुत पहले, अवचेतन मन की शक्ति, जोसेफ मर्फी की किताब है। वो कहता है किसी भी नई आदत को बनाने और किसी भी पुरानी आदत को छोड़ने के लिए 21 दिन तक करना चाहिए। 21 दिन तक, 21 डेज तक अगर आप कोई काम लगातार करते हैं तो 22वें दिन से वो आपकी आदत बन जाती है। और इसीलिए मैं बार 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 21 दिन 21 दिन कह रहा हूं, है ना, है ना। ये आप जब तक सेशंस चलेंगे, सालों भर चलेंगे, आप उसमें रह सकते हैं। आप, आप, आपको मैं इनविटेशन लिंक भेज दिया करूंगा, आप चले आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। लेकिन पहले 21 दिन जरूर करिए। उस 21 दिन में क्या-क्या करना है वो हम आपको गाइड करते जाएंगे। प्रत्येक रविवार को सुबह 8:30 बजे से, है ना, या कभी-कभी कुछ डॉक्टर्स का जब हम इंटरव्यू करेंगे आपके लिए, वैसे डॉक्टर्स जो कि अपने फील्ड के एक्सपर्ट हैं, है ना, है ना, आ, कार्डियो के डॉक्टर्स, लिवर के डॉक्टर, जनरल फिजिशियंस, हार्ट के स्पेशलिस्ट, इस तरह के डॉक्टर्स को हम आपके सामने बुलाया करेंगे रविवार को और उनका एक इंटरव्यू सेशन करेंगे हम लोग, उनसे चिट चैट करेंगे और उसमें आप सभी मौजूद रह सकते हैं और आपके, आपके हेल्थ से जुड़ा हुआ, आपके परिवार के हेल्थ से जुड़ा हुआ कोई सवाल रहेगा तो आप जूम पे उसको चैट बॉक्स में पूछ सकते हैं और फिर हम वही सवाल डॉक्टर साहब के सामने रखेंगे और आपको उसका आंसर भी मिल जाया करेगा। ऑफकोर्स वो आप 15-20 मिनट अपने नॉलेज को शेयर करेंगे जो आपके लिए फायदेमंद होगा, लेकिन साथ में ये सारी चीजें भी आपको फायदा पहुंचाएंगी। रोज आपके साथ एक हेल्दी ड्रिंक को शेयर करेंगे और रोज आपके साथ एक हेल्दी हैबिट को शेयर करेंगे, है ना। और ये आप इसको जैसे जैसे अडॉप्ट करते जाएंगे वैसे वैसे आपको फायदा पहुंचता जाएगा, पहुंचता जाएगा। ये दो हमारे सदस्य हैं, हमारे बहुत ही क्लोज सर्किल में से हैं, जो आपको कल से योगा की ट्रेनिंग आपके लिए स्टार्ट करेंगे, है ना। सुबह साढ़े छह बजे वो योगा का सेशन हुआ करेगा। ऊपर स्क्रीन पे जिनको आप देख रहे हैं, इनका नाम चंदन कुमार चक्रवर्ती है, बिहार प्रशासनिक सेवा से हैं, बड़े पदाधिकारी हैं, लेकिन इतनी व्यस्त नौकरी में, इतने तनाव भरी नौकरी में रहने के बावजूद इन्होंने अपने हेल्थ को प्रायोरिटी दे रखा है, है ना। ये पहले आर्मी से थे, काफी डिसिप्लिन्ड व्यक्ति हैं और आप इनको जब देखिएगा इनसे बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। बगल में आप जो जिनको देख रही हैं, देख रहे हैं, ये रितु झा जी हैं और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये पूरी टीम को वो कैसे योगा कराती हैं, है ना। तो ये इन्होंने तो अपने लाइफ को योगा को ही डेडिकेट कर दिया है। ये अभी बांका कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में योगा की प्रोफेसर भी हैं और ऑनलाइन क्लासेस भी चलाती हैं, ऑफलाइन भी बहुत सारे चीज़ों को ये करती हैं जो योगा से जुड़ी हुई हैं। तो सप्ताह में एक या दो दिन ये भी करेंगी, बाकी दिन जो है वो चंदन जी करेंगे और आप उसका फायदा उठा सकते हैं। सुबह साढ़े छह से सात बजे तक यह सेशन हम लोग किया करेंगे, है ना। जो लोग सुबह उठ जाएँगे वो उस समय अटेंड कर सकते हैं। जो लोग अगर किसी कारणवश किसी दिन नहीं उठ पाए या किसी दिन कोई दूसरे कार्य में एंगेज हो गए तो उस दिन का वीडियो उस दिन के लिए रिकॉर्डेड आपको पूरे शाम तक के, यानी सात बजे खत्म होगा, सात बज के पांच मिनट पे वह लिंक आपको मिल जाएगा और वो रात को नौ बजे तक एक्टिव रहेगा। नौ बजे के बाद वो लिंक फिर खत्म हो जाया करेगा। तो आप आठ बजे भी चाहें तो आप उसको कर लीजिए वापस से, नौ बजे चाहें तो कर लीजिए, जब भी आपको समय मिले कर लीजिए। लेकिन मेरी ये सलाह रहेगी कि सुबह साढ़े पांच बजे इक्कीस दिन तक कम से कम साढ़े पांच बजे आप उठ जाया करिए, छह बजे तक आप फ्रेश हो जाया करिए, साढ़े छह बजे से योगा कर लीजिए और ये आपको फायदा पहुंचाने वाला है। मैंने शुरू में ही आपको कहा था कि 21 दिन में ये रिजल्ट को आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। 21 दिन के बाद आपका 2 से 5 किलो वजन कम हो जाएगा, आपका बीएमआई कम हो जाएगा, आपका विसरल फैट कम हो जाएगा, आपका गट हेल्थ अच्छा हो जाएगा, आपकी स्लीप क्वालिटी जो है वो इंप्रूव हो जाएगी और आपका बॉडी एज भी कम हो जाएगा। ऑफ कोर्स इन सभी चीजों के बारे में आपको जानना चाहिए। जब ये सेशन समाप्त होगा 21 दिन का, तो हम आपको एक टी शर्ट अवेलेबल करा देंगे स्वस्थ रहें मस्त रहें की तरफ से। एक किताब आपके लिए हम जरूर उपलब्ध कराएंगे और हम चाहेंगे कि आप लोग उसको जरूर पढ़िए। आप खुद से भी ऑर्डर कर सकते हैं, अदरवाइज हम तो भेज ही देंगे आपको। वेलनेस रिवॉल्यूशन, स्वास्थ्य क्रांति, है ना, किस तरीके से अभी स्वास्थ्य को लेकर के क्रांति फैली हुई है चारों तरफ, खासकर कोविड के बाद। या एक दूसरी किताब है what your doctor doesn't know about nutrition may be killing you, है ना। मैंने पहले भी कहा था कि डॉक्टर्स की कोई गलती नहीं है, है ना, वो हमारा अच्छा ही चाहते हैं और वो चाहते हैं कि हमारा हेल्थ जल्दी अच्छा हो जाए, स्वस्थ हो जाए हम। लेकिन शायद कुछ चीजें ऐसी हैं जिनके बारे में जानकारी उनको या तो उनकी पढ़ाई के दौरान मिली नहीं है, या अगर मिली भी है तो उनका प्रोफेशन उनको अलाउ नहीं करता कि उन चीजों को वो प्रमोट करें, और शायद इसीलिए वो जो न्यूट्रिशन की चीजें के बारे में ठीक से नहीं बताने के कारण जो दवाइयां हैं उनका साइड इफेक्ट्स हमको और आपको प्रॉब्लम कर देता है, क्रिएट कर देता है। आप सब जानते हैं कोविड के समय में जिन जिन लोगों को शुगर था उनको जब भी कोई इंजेक्शन दिया गया स्टेरॉइड्स का जो था, तो वो आदमी फिर बचा ही नहीं, वो आदमी खत्म ही हो गया, है ना। वो क्या था? वो साइड इफेक्ट था। तो ये बेसिकली डॉक्टर्स न्यूट्रिशन के बारे में क्या ऐसा नहीं जानते हैं जो आपके ये कर सकता है, है ना। तो इसका हिंदी भी किताब उपलब्ध है, तो हम आपको इस दोनों में से एक किताब निश्चित रूप से उपलब्ध कराएँगे। आ, इसके लिए अगर आप चाहें तो, है ना, ये बेसिकली ऑप्शनल है, है ना, ये किसी को कंपलसरी नहीं है। इस दोनों को मिला करके और प्लस जो हम लोग कोर्स वगैरह करेंगे और जो बताएँगे आपको, उसमें जो अरेंजमेंट्स और ये सारी जो बेसिक जो छोटे छोटे खर्चा होता है वो सबको मिला करके आप चाहें, अगर आप नहीं देंगे कोई इश्यू नहीं है, है ना, ये कंप्लीट ऑप्शनल है। लेकिन अगर आप चाहें तो आप दो सौ निन्यानवे रुपए का कंट्रीब्यूशन भी कर सकते हैं। और अगर करेंगे तो ये बेसिकली एक सपोर्ट होगा इन सारी चीजों का एक्सपेंसेस उठाने का। और अगर आप नहीं कर पाएँगे कोई दिक्कत नहीं है, आप एकदम रोज आ करके यहाँ पे अटेंड करिए, आपका स्वास्थ्य अच्छा हो वो नंबर वन प्रायोरिटी है। आप देंगे वेरी गुड, नहीं देंगे इट्स ओके, है ना, इट्स ओके। तो ये चीजें थी जो हम आपके साथ आज शेयर करना चाहते थे। आप जो टू नाइनटी नाइन जो आप भेज सकते हैं उसके लिए हम आपको चैट में लिख देते हैं, आ, फोन पे नंबर है और साथ में यूपीआई आईडी है, तो आप इस पे भेज सकते हैं। साथ में मुझे अपना स्क्रीनशॉट भी जब मन हो तब शेयर कर दीजिएगा, कोई इशू नहीं है उसमें। ये फोन पे नंबर है, आप इसको कॉपी कर सकते हैं। और साथ में अगर आप फोन पे नहीं यूज करके कोई दूसरा यूज करते हैं तो आप इस यूपीआई आईडी पर भी भेज सकते हैं और ये आपके सामने यूपीआई आईडी अवेलेबल है, तो आप इस दोनों में से किसी भी माध्यम से इसको भेज सकते हैं। फ्रेंड्स, आई होप कि आज का सेशन ये आपके काम आया होगा। कल सुबह साढ़े छह बजे से योगा का सेशन शुरू हो जाएगा। इच्छुक लोग निश्चित रूप से उसमें जुड़ सकते हैं। लिंक आपको उसी के कम्युनिटी वाले ग्रुप में मिल जाया करेगा, साथ में आपके ईमेल पे भी चला जाया करेगा। जिन लोगों ने भी रजिस्ट्रेशन कराया है उनके ईमेल पे भी मैसेजेस जाता है, आई होप कि उनको मिलता होगा। और कम्युनिटी में तो ऑफकोर्स ये जाता ही है। तो कल सुबह साढ़े छह बजे मिलते हैं। Wish you all the best. अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप अपने कम्युनिटी में रिप्लाई कर सकते हैं, मुझे व्हाट्सएप पे मैसेजेस भेज करके बता सकते हैं कि आपको आज का सेशन कैसा लगा। Thank you so much, wish you all the best. स्वस्थ रहें, मस्त रहें।